तो गाइस हिप फायर एक ऐसी चीज़ है जो तुम्हारी क्लोज रेंज को नेक्स्ट लेवल ले जा सकता है, लेकिन अगर तुम उसे ठीक से नहीं करते हो तो तुम्हारी जो क्लोज रेंज है ना वो बहुत ज़्यादा वीक भी हो सकती है। एंड अगर तुम्हारी क्लोज रेंज फाइट्स वीक है तो तुम इस गेम में सर्वाइव कर ही नहीं पाओगे। तो ये वीडियो रहने वाली है हमारी हिप फायर के ऊपर। मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि तुम अपने हिप फायर को कैसे एकदम गॉड लेवल बना सकते हो। तो शुरू करते वीडियो को without wasting any more time, let get started. तो गाइस अपने हिप फायर को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने के लिए ना तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सबसे पहली चीज़ होती है एम, दूसरी चीज़ होती है हमारी क्रॉसर प्लेसमेंट, एंड तीसरी जो चीज़ होती है ना वो होता है हमारा जिगल। अब देखो जिगल की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। तो मेनली गाइस देखो दो तरीके के जिगल होते हैं। फास्ट जिगल होता है जो हमें एक्सट्रीम जब क्लोज रेंज में बंदा होता है ना तब यूज़ करना पड़ता है, जैसा मैं अभी यहाँ पे कर रहा हूँ। एंड जो सेकंड चीज़ आती है ना हमारी, जो सेकंड तरह का जिगल आता है वो आता है हमारा लॉन्ग जिगल। तो लॉन्ग जिगल तुम्हें कब यूज़ करना है, जब तुम बंदे से थोड़ा सा ज़्यादा दूर हो। अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूँ तो मिड रेंज में है ना तुम्हें जो लॉन्ग जिगल है ना वो यूज़ करना है। अब लॉन्ग जिगल का फायदा क्या होता है ना गाइस कि जब भी तुम्हें बंदा ट्रैक करने की कोशिश कर रहा होता है ना तो तुम्हें बंदा ट्रैक कर नहीं पाता है क्योंकि तुम लॉन्ग जिगल दे रहे होते हो। वैसे डायनामिक जिगल है ना वो मैंने बहुत पहले एक वीडियो में बताया था, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा, तो उसके लिए ना तुम सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ रहती है। बाकी फिलहाल के लिए अगर बंदा क्लोज रेंज में है तो तुम्हें थोड़ा सा फास्ट जिगल यूज़ कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर बंदा थोड़ा सा तुमसे ज़्यादा दूरी पर है, मिड रेंज वाली दूरी पर है, तो तुम्हें वहाँ पे यूज़ करना अपना स्लो एंड लॉन्ग जिगल। तो गाइस जब भी हम हिप फायर यूज़ कर रहे होते हैं तो सबसे बड़ी जो चीज़ में प्रॉब्लम आती है ना वो ये आता है कि हमारे जो HEADSHOTS है ना वो ज़्यादा कनेक्ट नहीं हो पाते। बॉडी वगैरह हम कनेक्ट कर लेते हैं, गोली हम बंदे को कनेक्ट कर देते हैं, लेकिन HEADSHOTS है ना वो कनेक्ट हम ठीक से नहीं कर पाते। और वो तुम कब कर पाओगे, जब तुम्हारी जो क्रॉसर प्लेसमेंट है ना वो तुम ऑन पॉइंट कर लोगे। अब क्रॉसर प्लेसमेंट क्या होती है वो मैं तुम्हें पहले समझा देता हूँ। तो गाइस अगर बिल्कुल सिंपल वर्ड्स में तुम्हें समझाऊँ तो ये जो स्क्रीन के बीच में चार डॉट्स तुम्हें दिखाई दे रहे हैं ना, इसे बोलते हैं हम क्रॉसर। और अगर जितना ज़्यादा इसको तुम क्लोज रखोगे ना बंदे के हेड से, उतना ज़्यादा तुम्हारे लिए बढ़िया रहने वाला है, उतनी ज़्यादा बढ़िया तुम्हारी क्रॉसर प्लेसमेंट रहने वाली है। अब इसको मास्टर कैसे करना है वो थोड़ी सी ट्रिकी चीज़ होती है। गाइस ट्रिकी चीज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि तुम अभी मेरा एम देखो एक बार। मेरा एम जो है ना बंदे के हेड से ऊपर मैंने रखा हुआ है, फिर भी जो गोली है ना वो हेड पे कनेक्ट हो रही है। एक बार तुम्हें बेटर तरीके से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं बैठ के यहाँ पे फायर करता हूँ तो मेरी क्रॉसर देखो और मेरी जो गोलियां है ना वो देखो हेड पे कनेक्ट हो रही है। अब ऐसा क्यों होता है वो भी मैं तुम्हें समझा देता हूँ। तो गाइस इतना तो तुम सभी को पता होगा कि जो गेम है ना इसमें जो गोलियां है ना वो एकदम सीधे जहाँ पे तुम फायर करो ना वहाँ पे नहीं जाती। एक आध जो गोली है ना वो इधर से उधर भी चली जाती है, जिसे हम बोलते हैं बुलेट स्प्रेड। यहाँ पे जो चीज तुम देख रहे हो ना वो बुलेट स्प्रेड के कारण ही हो रहा है। मेरा एम भले ही ऊपर मैंने रख रखा है हेड पे, लेकिन जो स्प्रेड होने वाली बुलेट्स है ना वो कहीं ना कहीं हेड को हिट कर रही है और उसी का मुझे फायदा मिल रहा है। यहाँ पे मेरे जो HEADSHOTS है ना वो ज्यादा कनेक्ट हो रहे हैं। एंड अगर इसी एम को तुम थोड़ा सा नीचे ले आते हो, थोड़ा सा जो है ना बॉडी लेवल पे ले आते हो, थोड़ा सा हेड पे ले आते हो, तब क्या होगा ना कि तुम्हारे हेडशॉट स्टिल कनेक्ट होंगे, लेकिन जो बॉडी है ना वो भी साथ के साथ कनेक्ट होना शुरू हो जाएगी। एंड एग्जाम्पल के लिए तुम वो चीज़ यहाँ पे देख सकते हो। अभी जो मेरा एम है ना वो मैंने बिल्कुल हेड पे रखा हुआ है, ना ऊपर रखा है ना नीचे रखा है, लेकिन स्टिल मेरी जो आधी गोलियां है ना बुलेट स्प्रेड के कारण वो बॉडी पे भी कनेक्ट हो रही है। एंड अगर तुम में से कोई ऐसा सोच रहा है कि शायद एम असिस्ट की वजह से हो रहा होगा, तो गाइज यहाँ पे मेरा जो एम असिस्ट है ना वो पूरे टाइम ऑफ था। इनफैक्ट पूरी जो क्लिप्स तुम देख रहे हो ना सभी में ऑफ था, क्योंकि एम असिस्ट मैं यूज ही नहीं कर रहा हूँ आजकल। तो अभी बात कर लेते हैं मेन पॉइंट की कि हमारी जो क्रॉसर है वो हमें कहाँ पे रखनी है, हेड के ऊपर रखनी है, हेड के नीचे रखनी है, हेड पे रखनी है। तो गाइस देखो तुम चाहो तो हेड के ऊपर भी रख सकते हो, वहाँ पे थोड़ा सा रिस्क यह रहता है कि अगर एनिमी जिगल देगा, जो कि ऑब्वियसली देने ही वाला है, यहाँ पे जो टारगेट्स है ना वो स्टिल है, इसलिए ज़्यादा गोली कनेक्ट हो पा रही है। लेकिन अगर तुम टीडीएम वगैरह खेल रहे हो, क्लासिक्स खेल रहे हो, तो वहाँ पे बंदा जो है ना जिगल देने वाला है, तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम तुम्हें आ सकती है। तो तुम्हें ट्राई क्या करना है ना कि तुम्हें अपनी जो क्रॉस है ना वो हेड लेवल्स पे रखने की कोशिश करनी है, दैट्स इट. तुम्हें हेड से नीचे रखना ही नहीं है, क्योंकि रखोगे तो तुम्हारी बॉडी कनेक्ट होगी, लेकिन अगर तुम हेड लेवल्स पे रखते हो तो सिर्फ और सिर्फ बॉडी ही नहीं हेड शॉट्स भी कनेक्ट होने वाले हो। बॉडी कनेक्ट हो जाती है तो कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन उसकी शर्त यह है कि गाइस तुम्हारा एक ना एक हेड है ना उसके साथ में कनेक्ट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि तुम गोली चला रहे हो सिर्फ और सिर्फ बॉडी कनेक्ट हो रहे हैं। अगर ऐसा हो रहा है ना गाइस तो तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और प्रैक्टिस में क्या करना है वो जो चीज़ मैंने तुम्हें समझाई ना, तुम्हें थोड़ा सा एम है ना हेड के ऊपर रखना है और वो चीज़ तुम्हें प्रैक्टिस करनी है, दैट्स इट. तुम्हारी जो क्रॉसर प्लेसमेंट है ना वो तुम मास्टर करना सीख जाओगे। तो गाइस अभी बात कर लेते हैं एम के बारे में। अगर एम से ज़्यादा हम इसे टारगेट ट्रैकिंग बोले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड अभी हमारा जो टारगेट रहने वाला है ना वो एनिमी का हेड रहने वाला है, और उसे हमें ट्रैक कैसे करना है सिंपल सी चीज़ तुम्हें बताऊंगा, वो तुम्हें करना है। अभी तुम यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा जो एम है ना वो एकदम बस लेफ्ट एंड राइट जाया जा रहा है, जिगल के साथ में मेरा जो एम है ना वो भी जिगल कर रहा है। अब यहाँ पे देखो बंदे को स्टिल मैं गोलियां वगैरह कनेक्ट कर दूंगा, लेकिन जो ज़्यादातर जो गोलियां है ना वो वेस्ट होते जा रही है। जैसे मेरा एम बंदे के हेड पे आता है एक आध गोली कनेक्ट होगी एंड बाकी की जो गोलियां ना वो वेस्ट हो जाती है। लेकिन अभी तुमने नोटिस किया होगा कि जो सारी गोलियां ना वो अचानक से कनेक्ट हो रही है, क्योंकि मेरा जो जिगल है ना उसके साथ अभी मेरा एम जो है ना वो जिगल नहीं कर रहा है, एम जो है ना बंदे के चिपका हुआ है। अब यही चीज़ तुम्हें फॉलो करनी है, और ये तुम कैसे करोगे, अगर तुम एक नॉन जायरो प्लेयर हो तो तुम्हारे लिए थोड़ा सा ईजी रहने वाला है। तो जब भी तुम जिगल कर रहे हो तुम्हारा जो फ़ोन है ना वो लेफ्ट एंड राइट थोड़ा थोड़ा करते रहना है। अगर तुम ट्राई करोगे ना ये ट्रेन ग्राउंड में जाके तो तुम्हें समझ में आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। लेकिन अगर तुम नॉन जायरो प्लेयर हो तो थोड़ी सी मुश्किल तुम्हें आने वाली है, लेकिन स्टिल तुम कर लोगे, प्रैक्टिस थोड़ी सी लगेगी, लेकिन हाँ मुझे भरोसा है कि तुम कर लोगे। तो तुम्हें बस अपनी फिंगर्स है ना जो एम है ना उसे चिपका के रखना है बंदे पर, दैट्स इट. अगर ये चीज़ तुम मास्टर कर लेते हो ना तो जो तुम्हें रिजल्ट्स मिलने वाले ना गाइज उन्हें देख के तुम्हें बहुत मज़ा सा आ जाएगा। लेकिन याद रखना गाइज तीन चीज़ें मैंने तुम्हें इस वीडियो में समझाई है। सबसे पहले मैंने तुम्हें जिगल बताया, फिर तुम्हें क्रॉसर प्लेसमेंट मैंने समझाई, एंड देन तुम्हें मैंने एम के बारे में या फिर टारगेट ट्रैकिंग के बारे में बताया। तो इन तीनों चीज़ों को तुम कंबाइन करके जब प्रैक्टिस करोगे ना तब तुम्हें जो रिजल्ट्स मिलेंगे वो नेक्स्ट लेवल रहेंगे और तुम्हें वर्थ इट लगेगा। तुम्हारा जो हिपफायर है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगा। तो प्रैक्टिस तुम्हें कैसे करनी है, वही जो जहाँ पे मैं प्रैक्टिस कर रहा था ना तो मैं HEADSHOTS कनेक्ट करना मैं सिखा रहा था, वहीं पे जाना है और बस तुम्हें बुलेट्स लेके जो भी तुम्हारी फेवरेट गन लेके फायर करना शुरू कर देना है एंड ट्राई करना है जो जो चीज़ें मैंने तुम्हें समझाई अभी, एंड तुम्हारा जो हिपफायर है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.